Hello friends, हमारे my channel, this is Suhas. चलिए देखते हैं कल मार्केट किस तरीके से मूव कर सकता है। कल bank nifty का एक्सपायरी होने वाला है। मार्केट में कोई मोमेंटम नहीं है। हम लोगों ने बार बार मैंने आप लोग को एक पॉइंट बताया था, मार्केट अगर ऊपर की तरफ जाएगा इस लेवल से तो वॉलेटाइल होके जाएगा और हम लोग को कोई ट्रेडिंग नहीं मिलने वाला है, क्योंकि ऊपर से कॉल शॉर्ट करेंगे और नीचे पी शॉर्ट और कुछ खास ट्रेंडिंग नहीं मिलेगा। और उसके ऊपर इशू क्या हो रहा है इंट्राडे के अंदर, अगर आप लोग यहाँ पे देखेंगे मार्केट में एक बड़ा गैप अप खुला, गैप अप खुला, कल भी गैप अप खुला और स्ट्रक्चर रिमेन सेम। यहाँ पे स्ट्रेंथ नहीं है मार्केट के अंदर। मार्केट गैप अप खुल रहा है, मार्केट नीचे चला है और इंट्राडे के अंदर अगर देखेंगे बहुत ही लेजी मोमेंटम, कुछ भी खास मोमेंटम नहीं था। और आज मैंने भी खुद ट्रेड नहीं किया था क्योंकि मैं वेट कर रहा था कभी अगर 47,800 या 900 इसके नीचे अगर ब्रेक कर रहा है तभी ट्रेड लेंगे, क्योंकि 48,000 एक्ट आज सपोर्ट की तरह काम कर सकता है। गैप अप खुला 300 पॉइंट, इमीडिएटली पहला कैंडल के अंदर, एक ही कैंडल के अंदर जितने लोग ट्रेड किए होंगे किए होंगे। और उसके बाद अगर देखेंगे ऑप्शन बाइंग के लिए ना कोई स्कोप था और सेलिंग डेफिनेटली स्टारडस्ट ट्रायंगल वालों के लिए, जैसे मैंने बोला था आपको, मार्केट अगर ऊपर जाएगा तो स्टारडस्ट ट्रायंगल में अच्छा पैसा मिल सकता है। मैं ज़्यादा प्रेफर नहीं करता हूँ और इसके पीछे का रीज़न ये है कि नहीं, मैं ट्रेंडिंग मार्केट पसंद करता हूँ और ट्रेंडिंग मार्केट आइडेंटिफाई करके मैं थोड़ा सा एट द मनी या इन द मनी ट्रेड लेना पसंद करता हूँ, सो that कि नहीं मेरा रिस्क टू रिवॉर्ड हमेशा बचा रहे। तो ये मार्केट में मुझे ट्रेड करना पसंद नहीं है। करंट लेवल पे अगर देखेंगे यहाँ पे ट्रेड कहाँ पे कर सकते हैं, देखो सिंपल, हम लोग को अगर ऑप्शन बाइंग के लिए या ट्रेंडिंग मार्केट के लिए अगर हम लोग को प्लान करना है तो we need to find out the stop loss places, तभी जाके हम लोग को कुछ मोमेंटम मिल सकता है। करंट लेवल पे 48,300 के ऊपर डेफिनेट जितने लोग सेल किए होंगे वहाँ पे स्टॉप लॉस होगा और जितने लोग कंजर्वेटिव होंगे 48,100 के आसपास स्टॉप लॉस होगा, क्योंकि ये सारे स्विंग ब्रेक नहीं किए तो 48,100 एक यहाँ पे मोमेंटम दिख रहा है। उसके नीचे अगर देखेंगे जितने लोग बाई किए होंगे उन लोग अपना स्टॉप लॉस 47,800 हो जाएगा ये स्विंग के नीचे या फिर इसके आसपास रखे होंगे। तो जब तक ये दो लेवल ब्रेक नहीं होता तब तक एग्रेसिव बाइंग नहीं कर सकते। इशू कहाँ आ रहा है, कल सुबह हो सकता है कि नहीं फिर से यहाँ खुल जाए, यहाँ खुल गया तो फिर आप लोग सेलिंग के लिए तो प्लान कर रहे होंगे, लेकिन डायरेक्टली खुल गया तो कुछ कर नहीं सकते। अगर गैप अप खुल गया स्टिल रिमेन सेम कि नहीं हम लोग कुछ यहाँ पर और प्लान नहीं कर सकते। कल मुझे लग रहा है दोनों साइड एक मोमेंटम आने वाला है, तो मैं प्लान करूंगा सेकेंड हाफ पे अंदर जो मोमेंटम रहेगा, जैसे यहाँ पे मार्केट पहले फर्स्ट हाफ में ऊपर की तरफ जाने की कोशिश किया, ऊपर की तरफ किया, सेकंड हाफ में रिवर्सल हुआ, तो कल सेकंड हाफ में एक रिवर्सल पॉसिबल हो सकता है। ये क्यों मैं बोल रहा हूँ, चीज़ें क्या होती है मार्केट के अंदर, इमेजिन करो मार्केट अगर फ्लैट खुला या थोड़ा बहुत गैप डाउन खुला, इस लेवल के आसपास खुला, तो डेफिनेटली यहाँ पे सपोर्ट है, लोग बाई करना स्टार्ट करते हैं। उसके बाद अगर ये नीचे की तरफ आता है तो डेफिनेटली एक ट्रेंड रिवर्सल हो सकता है। Let's say कि नहीं ये गैप अप खुला या फिर फ्लैट खुलने के बाद ब्रेक किया, यहाँ पे यहाँ से कहीं से सेलिंग आया तभी हम लोग ट्रेड कर सकते हैं, या फिर गैप अप खुला फिर से 48,100 के आसपास हॉल्ट किया, उसके बाद रिवर्स हुआ। तो कल मैं समय अराउंड 11 11:30 के बाद अगर कुछ ट्रेड मिलेगा तभी प्लान करूंगा। मॉर्निंग आवर के अंदर एक ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन के लिए प्लान करेंगे अगर अच्छे लेवल पे ओपन होता है। लेट्स इमेजिन सौ डेढ़ सौ पॉइंट यहाँ पे ओपन हुआ, 48,100 ब्रेक कर रहा है, यहाँ पे 100 पॉइंट एसएल डाल के प्लान कर सकते हैं कि नहीं चलो 400 या 500 के आसपास हम लोग का टारगेट 1:2 1:3 के लिए। अगर लेट्स से कि नहीं मार्केट थोड़ा 48 7,900 या 800 के आसपास ब्रेकडाउन कर रहा है, दैट कि नहीं 50 60 या 100 पॉइंट खुल के, तब कुछ प्लान कर सकते हैं। अगर गैप अप खुल गया या गैप डाउन खुल गया तो मैं रिवर्सल के लिए वेट करूंगा। लेट्स से गैप डाउन खुला, मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा, रिवर्सल के लिए प्लान कर सकते हैं। या फिर अगर गैप अप खुलने का जैसे सिमिलर स्टोरी, अगर मार्केट नीचे की तरफ आया रिवर्स हुआ तब प्लान कर सकते हो। दैट मीन्स कल अगर बहुत बड़ा गैप अप गैप डाउन खुला 12 बजे के बाद एक रिस्क ले सकते हैं, सो दैट कि अगर सही चल गया तो रिस्क टू रिवॉर्ड अच्छा मिले। दिन भर में कुछ खास मोमेंटम मिल नहीं रहा है अगर यहाँ पे देखेंगे, और ये कब तक चलता रहेगा जब तक मार्केट ये चैनल से ब्रेक नहीं करता। मैंने आप लोगों को बताया था कि नहीं ये हम लोगों के लिए एक अच्छा सिनेरियो था लास्ट टाइम, मेरे पास भी कुछ पोजीशन थे, ये कैंडल बनने के कारण मैंने भी पोजीशन छोड़ दिया, ये बीच में मुझे इंटरेस्टेड नहीं है। मैं बार बार बताता हूँ ये पोजीशन जैसे यहाँ पे कैंडल बन रहे थे कंफ्यूजिंग रहेंगे, यहाँ पे करंट मार्केट नीचे आया एग्जैक्टली जहाँ पे चैनल था उसी लेवल के आसपास है, फिर मोमेंटम हो गया और अभी हायर लेवल 48,800 इधर ये ब्रेक करे या फिर फिर से 46,700, 46,800, 47,200 ये ब्रेक करे। बीच में ट्रेड लेना मतलब थोड़ा सा रिस्की होगा। अभी जनरली क्या होगा, लेट से ये मंथ एक्सपायर हो जाएगा कल, अगर कल नेक्स्ट मंथ के लिए लोग इसके ऊपर कॉल शॉर्ट करना स्टार्ट करेंगे, इसके नीचे पुट, अगर मार्केट यहाँ तक आ गया तो कॉल रोल ओवर करके ले आएंगे, तो उनके पास प्ले राउंड करने के लिए बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है। अगर इमेजिन करो मार्केट ऐसा कुछ कैंडल बनाए या फिर ऐसा कैंडल कुछ बना के या फिर ऐसे कुछ ब्रेकआउट जोन पे अगर रहेगा तो लोग कॉल लेने के लिए या फिर यहाँ पे पुट लेने के लिए डरेंगे। लेकिन अभी ऑप्शन सेलर को कोई डरने का सिनेरियो है दिख ही नहीं रहा, क्योंकि बीच में नीचे की तरफ सपोर्ट बन चुका है, ऊपर की तरफ 48,500 रेजिस्टेंस है, तो इसी रेंज के आसपास कहीं पे ट्रेड हो सकता है। तो कल हम लोगों ने एक स्मॉलर रेंज के लिए प्लान करेंगे। जैसे मैं आप लोगों को बता रहा था कि नहीं अगर मार्केट 50-60 पॉइंट खुले, अगर गैप अप गैप डाउन खुल गया, we have to wait for 11 11:30, उसके बाद अगर कुछ रिवर्सल आता है, कल हम लोग का ऐसे भी क्लास है, विल सी कि किस तरीके से मार्केट मूव कर सकता है और हम लोग का मंथली एक्सपायरी भी किस तरीके से हुआ, इन डिटेल्स में हम लोग डिस्कशन करेंगे। यहाँ पे अगर देखेंगे इसके नीचे अगर आएगा मॉर्निंग आवर के अंदर अगर फ्लैट खुला 50-60 रुपये खुला, फिर हम लोग कुछ डायरेक्शनल प्लान कर सकते हैं कि ब्रेकआउट दिया या ब्रेकडाउन दिया, एक ट्रेड प्लान कर सकते हैं। गैप अप खुला तो I will going to wait for like 10, 10:30 और 11 तक, जब तक कोई रिवर्सल का साइन नहीं दिखा था अच्छे से, या गैप डाउन खुलने के बाद एक रिवर्सल का, तभी जाके कुछ प्लान कर सकते हैं। मॉर्निंग आवर के अंदर ज़्यादा कोई सेफ साइड नहीं होगा। और आप लोगों को याद होगा फिर nifty हम लोगों ने प्लान किया था, एक मोमेंटम आ सकता है 21,480, 500 के आसपास हम लोग का टारगेट प्लान था, डायरेक्टली उसी स्पॉट पे गैप अप खुल गया। अभी यहाँ पे गैप अप खुलने के बाद फिर यहाँ पे और ना आप बाई कर सकते हो, और यहाँ पे इतने लोग खुलते ही साथ सेल किए होंगे, गैप फिलिंग तक आया उसके बाद पॉज हो गया। इतने लोग वेट करके ट्रेड करते हैं उन लोगों के लिए कुछ खास मोमेंटम था नहीं। तो सिंपल कल ऐसे ही bank nifty का एक्सपायरी है, फिन nifty bank nifty दोनों एक ही स्ट्रक्चर में मूव हुए हैं, तो कल bank nifty को ट्रैक करेंगे, फिन nifty देख के कोई फायदा नहीं है। लेकिन हम लोग का प्लान था 21,480 इसी जोन के आसपास अगर ओपन होता फिर ये ब्रेक करता तो हम लोग 480, क्योंकि यहाँ पे स्टॉप लॉस कुछ होते तो हम लोग को मिलते, बहुत अच्छे लेवल पे मिलता। लेकिन directly gap up gap down खुल गया तो आप कुछ कर ही नहीं सकते। इशू यहाँ पे इसीलिए हो रहा है, देखो मार्केट कंटिन्यूसली नीचे की तरफ आ रहा था, गैप डाउन खुला, प्राइस एक्शन बना के बहुत अच्छा मोमेंटम दिया। अभी मार्केट अपने आप को होल्ड करा, होल्ड वेट किया, कोई इशू नहीं है, लेकिन जस्ट बिकॉज यहाँ पे गैप अप खुला और इमीडिएटली रिटर्न आ जा रहा है। तो मॉर्निंग आवर में खुलते ही साथ ट्रेड जो कर रहे होंगे लेट से कि नहीं डायरेक्शनल लोग पकड़ पा रहे हो, ठीक है, अदरवाइज मार्केट में कुछ खास इंट्राडे के अंदर मोमेंटम था नहीं। चलिए थोड़ा सा nifty देख लेते हैं। nifty एक अच्छा रेंज के अंदर बंद हुआ है, तो हम लोग होप करेंगे कि नहीं कल अगर इमेजिन करो एक पॉइंट, कल अगर लेट से bank nifty भी साइडवेज चला गया, कुछ मोमेंटम नहीं रहा, तो ये फिर दो दिन साइडवेज हो जाएगा। फिर एक्सपायरी के लिए एक रेंज हम लोग के लिए मिल जाता है 22,520, या फिर अगर नीचे आना होगा तो 21,160। तो कल एक अच्छा दिन है, कल थोड़ा सा हम लोग इस तरीके से प्लान कर सकते हैं। लेट्स से कि नहीं कुछ क्वांटिटी हम लोग bank nifty के लिए प्लान करेंगे। अगर bank nifty में हम लोगों ने लेट्स से ब्रेकडाउन हो रहा है तो इंट्राडे के लिए हम लोगों ने bank nifty ट्रेड किया और nifty में कुछ क्वांटिटी ट्रेड कर सकते हैं। अगर कल लेट्स से क्लोजिंग नेगेटिव देता है, घर लेके जा सकते हैं, फिर उसके देखेंगे नेक्स्ट टाइम क्या ट्रेड कर रहा है। अगर ये ब्रेक आउट दे रहा है, ऊपर की तरफ दे रहा है, तब जाके हम लोग इसको ट्रेड करके होल्ड करके लेके जा सकते हैं नेक्स्ट डे के लिए। लेकिन ये कब होगा, जब मार्केट तीस चालीस रुपये इसी रेंज के आसपास या फिर 440 से लेकर 350 इसी 100 पॉइंट के अंदर कहीं पे खुले। अगर गैप अप खुल रहा है, गैप डाउन खुल रहा है, तो इंट्राडे ट्रेड प्लान करना, दैट टू bank nifty के अंदर कोई ज़्यादा मोमेंटम मिलेगा नहीं, अननेसेसरी फिर वहाँ पे फंस जाएंगे। लेकिन अगर आप लोग ये पॉइंट देखोगे मार्केट के अंदर डेफिनेटली बाइंग का मोमेंटम है, कहीं पे भी ना आप लोगों को लोअर लो फॉर्मेशन अभी दिख नहीं रहा है। जैसे यहाँ पे हम लोग को दिख रहा था सडनली मार्केट के अंदर जब लोअर लो फॉर्मेशन दिख रहा था, अचानक से दो दिन के अंदर से अभी हायर हाई फॉर्मेशन कंटिन्यूसली दिखा रहा है। यहाँ पे भी अगर आप लोग देखोगे कहीं ना कहीं जो लो था वो अभी भी सस्टेन कर रहा है, ऐसा कुछ ब्रेकडाउन नहीं हुआ है, वेट कर रहा है। तो अगर आपको सेल करना है तो इसलिए मैंने आप लोगों को बोला कि नहीं हम लोग थोड़ा सा सेकंड हाफ के लिए वेट करेंगे टेन थर्टी इलेवन, क्योंकि फर्स्ट हाफ के अंदर एक लोअर लो फॉर्मेशन हो रहा है, इट्स अ कंफर्मेशन, या फिर हायर हाई फॉर्मेशन हो रहा है, तभी हम लोग इसको ट्रेंड के साथ प्लान करेंगे। आज के दिन पे कहीं पे भी आप लोगों को प्राइस एक्शन सही से दिखा नहीं होगा तो अननेसेसरी यहाँ पे ट्रेड करके कोई फायदा भी नहीं है। कल हो सकता है bank nifty का एक्सपायरी है तो एक मोमेंटम हो जाए, जैसे लास्ट टाइम nifty का एक्सपायरी में एक सडन फॉल आया था, उस तरीके का कुछ अगर bank nifty में बनता है विल सी. कल देखते हैं कल मार्केट कहाँ पे मूव करता है। फ्लैट खुलता है तभी इंटरेस्टिंग रहेगा, गैप अप गैप डाउन खुला तो हम लोग को थोड़ा सा सेकंड हाफ के अंदर इलेवन, इलेवन थर्टी के बाद ही कुछ ट्रेड मिलेगा। आई होप ये सारे पॉइंट आप लोग को समझ में आ रहे होंगे। वीडियो लाइक है फ्रेंड, अगले इतना ही, थैंक यू.